वो इसके लिए भी है कि समाजवादी पार्टी इंडिया गडवन्दन जीते और साती साथ हमारा जो सम्मिधान है वो बचे सम्मिधान बचेगा तो हमारा लोक तंत्र बचेगा और लोक तंत्र बचेगा तो हमारा आपका एक बोर्ट देने का जो अधिकार है वो बचने का काम होगा ये एटा वाले लोगों को किसान की पैदाबार की कीमत देंगे और उन्हें खुशाल बनाने का काम करेंगे हमारे किसान बाई हैं और सब गाउं से लोग आए अभी फसल तयार हुई है यहां जितने बे खड़े लोग हैं कोई हमें बता दे यहां पर किसान बाई हो किसान के परिवार के लोग क्या किसी को गयों की कीमत की आए दो गुनी मिल गई यही बीजे पी के लोगों ने वादा किया था कि आए दो गुनी कर देंगे ना आए दो गुनी की और ना सरकार ने कोई ऐसा इंतसाम किया है जहां हमारा किसान जाकर के अपनी फसल की कीमत ले ले ना कीमत दे पा रही है लेकिन महंगाई करकर के एटा वालों से बहुत पैसा एंठा है नोंने इतना पैसा एंठ लिया है महंगाई बढ़ा के जिसकी कल्बना नहीं की जा सकती महंगाई बढ़ गई दस साल में हर चीज की कीमत बढ़ा दी और हमारे किसान भाई जानते होंगे लागत बढ़ाई जा रही है लगाता यहां के हमारे किसान भाईयों को वो समय भी याद होगा जिस समय किसान आंदोलन दिल्ली में चला था बहुत सारे किसानवाई समर्थन में गए थे और जो पहुंच नहीं पाये थे वो अपनी जगे रहे करके समर्थन कर रहे थे बीजेपी के लोगों ने अंदोलन को रोकने के लिए बड़ी बड़ी RCC की दिवाल लगा दी सडकों पे कीले ठोक दी डीजल टेक्टरों को भरने नहीं दिया लेकिन उसके वावजूद भी देश के किसान वाए खटा होकर के धरने पर बैट गए कई दिनों साल बैठे रहे अंतों गदवा सरकार को तीनों काले कानून बापिस लेने पड़े तब किसान घर पहुँचे किसानों वो याद है कि एक हजार के लगबा किसान सईद हुए थे ये जो बीजेपी वाले बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं और हम तो अपने पतकास साथ से कहेंगे वो आकड़े निकल वाई ये बीजेपी के दस साल में एक लाग किसानों ने आत्मत्या की है ये जो लोग सपना दिखा रहे हैं कि विक्सित भारत विश्ग्रू भारत बन जाएगा क्या दुनिया में कहीं भी दस साल में एक लाग किसानों ने आत्मत्या की होगी कहीं किसानों ने आत्मत्या नहीं गी केवल भारत में और वो भी तब भार्दी जिंता पार्टी की सरकार यहां पिछले दस साथ से है किसानों को धोगा दिया नोंने और हमारे नौजमान जानते होंगे यहां खड़े हुए हैं इनका भविस्ट खतम कर दिया यहां बहुत सारे नौजमान हैं जिन्नोंने परिशा की तयारी की होगी अपने संसाथनों से परिशा देने गए पढ़ाई करी ट्रेनिंग करी इसकी तयारी की कई नौजमान हैं जिन्नोंने कोशिंग ली और जब परीच्छा देने गए घर लोट करके आए तो पता लगा पेपर लीग हो गया और कोई एक पेपर लीग नहीं हुआ ये नौजवान जानते होंगे जितनी परीच्छा हुई है उत्व देश सरकार की हर परीच्छा का पेपर लीग हो गया अभी आये थे दो नम्मर वाले नेता पता नहीं यहाँ भी सभा करके गए होंगे के नहीं करके गए आज पास कहीं करके गए हैं और लखनों वाले तो हर जगे घूम रहे हैं यह पहली सरकार है जो लीके जिसका रुकी नहीं पा रहा है बताओ पेपर लीक हुए के नहीं हुए और अभी जब भरती गए थे नौजमान पुलिस की भरती देखने गए थे साट लाखों लाख बच्चों ने परचा भरा जब घर लोट करके आए घर बैठ गए तो पता लगा ये पुलिस की भरती का भी पेपर लीक हो गया लाखों नौजमान ऐसे ही रह गया मैं अपने नौजमानों से कहना चाहता हूँ ये सरकार नौखरी नहीं देना चाहती है इसलिए पेपर लीक करा रही है और जब पहला पेपर लीक हुआ था तभी पकड़े गए होते तो शायद इतने पेपर लीक नहीं होते पेपर लीक के कारण उत्तप लेज में साथ लाख नौजमानों का इन्होंने भबिस छीन लिया उनको नौखरी नहीं दी है जिन्होंने परिशा लिखी थी अगर हम साथ लाख ही नाराज है सरकार से और उनके परिवार के दो लोग और जोड़ दें माबाप तो अगर एक परिवार में तीन लोगों का बोट इनके खिलाब चला गया तो बताओ साथ लाख का गुड़ा अगर हमने कर दिया तो हर लोग सुवा में दो लाग पच्छिस जार बोट कम हो गया बताओ कम हो गया के नहीं हो गया और जब से देवे साकी जी प्रत्यासी बन गए तब से बीजे पी वालों को नींद नहीं आ रही है एटा के बेटों ने इस बार कमाल करके दिखा दिया है कि बीजे पी के हो सुड़ा दिया है इस बार बताओ बरोधियों को समझ में नहीं आ रहा है और उनके पास जवाब नहीं है कि नौकरी क्यों नहीं दे रहे और नौकरी नहीं हम जानते हैं एटा के और मेनपुरी और आसफास के जिले जो अपने घर के जिले हैं यहां के नौजमान हमेज़ा फौज के लिए जाते थे बड़े पेमाने पे यहां पर गाउं गाउं लोग फौज की तैरी करते हैं सबसे ज़धा अगर फौज थे रिटार्इल लोग हो कर के आए हैं अगर प्जिब में वो जिले हैं मुदफन अगर और जिले हैं तो अगर हमारे आसफास के जिले एटा मेंट पुरी फुरजाद वो जिले हैं जिसमें सबसे ज़्यादा लोग फौज में जाते थे और फौज से लोट करके आते थे इस सरकार ने बीजेपी के लोगों ने पूरी जानकारी हासिल की कि ये फौज के लोग जाते हैं तो उनके घर की आर्तिक सिती कैसी रहती है उनका समाजे किस तर कितना बढ़ जाता है जब बीजेपी को ये पता लग गया सर्वे के बाद कि गाओं का जवान नौजमान जब जाता है फौज में और सेवा करने जब देश की जाता है सीमा की रख्षा करता है तो नकेबल जवान देश की रख्षा करता है बलकि अपने घर का समाजे किस तर भी बेहता कर देता है उसके आने वाली पीड़ी पढ़ लिक लेती है इसलिए जानबूश करके इन्होंने पकी नौकरी को रोकने का काम किया है फौज की पहले जैसे भड़ती होती थी वो बंद कर दी और ये जो अगनी वीर विवस्था लेकर करके आए है मैं अपने नौजमानों से कहना चाहता हूँ और फौज के लोगों से जो रिटाइर हैं उनको तो सम्मान मिलता है पैंशन मिलती सब कुछ इंडिया गड़बंदन की सरकार बनेगी तो ये अगनी वीर जैसी नौकरी समाप्त करकर के पहले जैसी भड़ती शुरू कराने का काम करेंगे ये बीजेपी वालों ने बीजेपी वालों ने अभी तो फौज की भरती चार साल की की है ये दुबारा सरकार में आ गए तो ये जो खाकी वाले घूम रहे हैं कभी कभी गुस्ता दिखाते हैं इनकी भी नौकरी तीन साल की हो जाएगी और जब ये तीन साल बाद बापिस आएंगे तो हमारे आपके साथी यही गूम रहे होंगे कभी कभी पत्तकार साथी पूछते हैं कि तीन साल की कैसे नौकरी हो जाएगी मैं उनसे पूछता हूँ यो बताओ पूरे देश को किसी को पता था कि अगनी वीड चार साल की नौकरी हो जाएगी बताओ आपको किसी को पता था कि आदी रात नोट बंदी हो जाएगी किसी को पता था कि जी एस्टी लागू कर देंगे किसी को पता था कि बीजे पी के लोग इलेक्टरोरल बॉंड से हजारो करूर रुपए बसूल लेंगे तो इसलिए ये भी साबधाम है फौज की अगर चार साल की नौकरी हो जाएगी तो इनकी भी तीन साल की नौकरी बीजे पी वाले कर देंगे और ये इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इन्हें नौकी न देनी पड़े आरश्चर न देना पड़े ये जो लोग कह रहे हैं आजकल बड़े बड़े जो दिल्ली से लेकर गए और जो बीजे पी को कभी कभी सुजाब देते हैं जो केवल भारत का नी दुनिया का सबसे खतरनाक परिवार है इन्हें हमारे आपके परिवार की तो चिंता है लेकिन इनके साथ एक सबसे खतरनाक परिवार है जो आरश्चर खतम करना चाहता था अब बोर्ट चाहिए तो कहरें कि आरश्चर खतम नहीं होगा आरशन नहीं खतम होगा मैं उनसे पूछना चाहता हूँ ये बताओ अगर भारत सरकार की बड़ी बड़ी कंपनिया बिग जाएंगी और प्राइवेट हातों में चली जाएंगी तो आरशन कहां मिलेगा ये जो हवाई जाज वाली बिभाग बेज दिया एरपोर्ट बेज दिया जिसमें लाखों लोगों को नौकरी मिलती थी बताओं वहाँ क्या आरशन लागू होगा अगर रेल बिग जाएगी तो क्या हूँ आरशन होगा अस्पताल में जो आउट सोर्स पे नौकरी आ गई क्या उसमें आरशन होगा और ये अगर भरती से लेकर के और जो कर रहे हैं सम्धा और आरशन होगा ये नकेबर नौकरी खतम करना चाहते हैं बलकि आरशन भी खतम करना चाहते हैं ये इनकी बड़ी साजिस है लेकिन हम समाजबादी लोग इनको कामयाव नहीं होने देंगे ये जहां जा रहे हैं ये बीजे पी वाले जहां जा रहे हैं हम लोगी बुराई कर रहे हैं जहां जाते हैं बुराई करते हैं लेकिन इस बार हम लोगों ने तै कर लिया है कि इनकी बेंड वाजे से बिदाई करेंगे बहुत धोल नगार से बिदाई करेंगे ये चौदे में आये थे और चौविस में चले जाएंगे इन्होंने बहुत अन्याय किया है बहुत लोगों को तकली परेशानी पहुचाई है जूटे मुकद में लगे हैं बताओ यहां जूटे मुकद में लगे समाजवादियों पर के नहीं लगे बताओ जूटे मुकद में लगा दिये नर जाने कितने लाखों की संक्या में हैं जिन पर इस सरकार ने जूटे मुकद में लगाए आप सोचिए डिली के मुक्यनती को जेर फेज दिया आप आदवी पार्टी के मुक्यमयती को बताओ जूटे मुकद में लगा करके भेजा के नहीं भेजा अगर कोई आरोप है तो आरोप तो किसी पे भी लगा दो आप आरोप लगा के ही जेल भेज दिया और आपकी जो पॉल खुल गई इलेक्टरल बॉन्ड से कोई सोच सकता है हम और आप लोग भी कभी कभी कुछ कारकेम करते हैं लोग सहयोग करते हैं हजार दो हजार रुपए का सहयोग कर देते हैं पांच हजार रुपए का सहयोग कर देते हैं एक लाग का जो संपन होता है वो सहयोग कर देता है लेकिन सोचो बीजेपी के लोगों को कितने रुपए की मदद हो रही है एक हजार करोड की छहसो करोड की पांसो करोड की चारसो करोड की और इन्हों ने तो उसको भी नहीं छोड़ा जो वैक्सीन वाली कंपनी थी उससे भी पैसा बसूल लिया जो करोड़ा में वैक्सीन लगवा रहे थे उस कंपनी से चंदा बसूला के नहीं बसूला और उनसे चंदा इसलिए बसूला है उन्हें डराया धमकाया उन्हें जूटे मुकद में लगाने के लिए कहा ED, CBI, Income Tax भेज दी Income Tax, ED, CBI इनको भेज करके इन्होंने चंदा बसूला है इसलिए इस बार इन चंदा बसूले वालों का हिसाब किताब होगा और एक एक बोड डाल करके इनको हटाने का काम इंडिया गड़बंदन करेगा जो पश्चिम से हवा चली है जो पहले चंड से हवा चली है बताव बीजे पी का सफाया होता चला जा रहा है के नहीं होता चला जा जा रहा है क्या एटा वालों इस वाद छोड़ दो गे ने दस साल ये जो दस साल से लोग सरकार में हैं केवल एक सरकार का हिसाब किताब इनसे नहीं मांगना है दिल्ली वालों के दस साल का हिसाब किताब और साथ साल उत्तपदेश की सरकार का हिसाब किताब बताओ सत्रे साल में एटा को क्या दिया इनों ने बतादो हमें एटा ओलों की जेव से एट लिय हूंगे पैसे बताओ पैसे इनों ने एटे की नही एटे जो समाचवादियों ने अइम बूलेंस बनाई थी वो भी खराब कर दी इनों ने गाँगाँ गरीवों की मदद करती थी एम्बूलेंस एम्बूलेंस इसलिए विवस्था की थी कि गरीव के परिवार में अगर कोई बीमार हो जाए तो फोन करें इस्पटाल पहुंच करके उसका इलाज हो जाए इन्होंने नकेवल एम्बूलेंस खराब की है बलकि अस्पताल में किसी गरीब को इलाज नहीं मिल पा रहा है बताएए बीजेपी वाले कहीं एक जिलास्पताल बनाया हो जहां पर गरीबों को इलाज मिल पा रहा हो हमारा गरीब अगर बीमार हो जाए तो भागता है बड़े शहरों की तरफ आगरा में जाकर करके लूट होती है उसके साथ दवाई, इलाज, सब कुछ महंगा कर दिया और ये सो नमबर दी थी पुलिस को जिसको एक सो बारे कर दिया बताओ एक सो बारे बनने के बाद बसूली हो रही जादा के नहीं बिजली का बिल जादा देना पर रहा, मीटर लग जगया सब जगे और अभी तक इन्होंने बिजली लगाने का कोई कार खाना शुरू नहीं कर पाए ये कार खाने के बारे में बोलते ही नहीं है इनकी आखों को पता नहीं क्या हो गया एटा आते होंगे तो बताओ उन्हें दिखाई नहीं देता कितना हुचा पावर प्लांट लगा हुआ है बताओ बी जे पी के नेता आएं यहां पर किसी ने नौकरी के बारे में बात की बताओ ना पेपर लीक के बारे में बात की और ना अरच्षड देने की बात की और ना इतना बड़ा पावर प्लांट है जो चालू हो जाता तो शायद बिजली सस्ती मिलती बताओ चालू हो गया क्या ना केवल यह एटा और आसपास को बिजली देता बलकि पूरे उत्तप्रेस को यह बिजली देता यह ऐसा कारखाना समाजवाद दिने लगाया और आज भी नहीं शुरू कर पाए इसलिए साब्दान रहोगे इस चुनाओं में मद्दान के दिन अपने बूत की रख्षा करेंगे आप एता वालो घवरा मजज़ाना यह चुनाओं हमारा आपके भविस्ट का तो है ही है आने वाली पीडी के भी भविस्ट का है क्योंकि अगर यह सत्ता में आ गए तो यह समिधान बदल देंगे जो बावा साब भीमरा मिटकर जी ने हमें समिधान दिया है इस समिधान को बदलना चाहते हैं आपके हमारे एक बोट के अधिकार को छीनना चाहते हैं यही समिधान है जो हमें सम्मान दिलाता है यही समिधान है जो हमें अधिकार दिलाता है यही समिधान है जो हमारी संजीवनी है इसलिए लोगतंत्र को बचाने के लिए आपको समिधान बचाने के लिए एक एक बोट समाजवादी पार्टी के पक्ष में डालने का काम करना साइकल चुनाचिन पे डालने का काम करना और जब ये बड़े बड़े उद्योग पतियों का कर्ज माफ कर रहे हैं 16,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00 करज माफ होगा दिल्ली की सरकार बनने पर इंडिया कड़ बंदन पूरे के पूरा किसानों का करज माफ करेंगे और अपने नौजमानों को जितनी भी नौक्रियां खाली है जितनी भी नौक्रियां खाली है लाखो लाख नौक्रियां तीस लाग से ज़्यादा खाली है उन नौकरियों को भरेंगे और फौज पेरामिलिटरी और भरतियां बड़े पेमाने पे कराई जाएंगी जिससे हमारे नौजमानों को नौकरी करने का मौका मिल जाए ये बीजेपी वाले नकलची लोग है जब इन्हें बोट चाहिए था तो रासन दे रहे थे रिफाइन तेल दे रहे थे नमक दे रहे थे और चने की डाल दे रहे थे चना भी दे रहे थे सरकार बना ली तो बताओ क्या मिल ला है अब इसलिए ये जो राशन दे रहे हैं ये बिलकुत धड़कलास दे रहे हैं हम अपने गरीमों को कहना चाहते हैं कि ना केवल पॉस्टिक बलकि गुडबक्ता के साथ राशन दिलाने का काम इंडिया गर्बंदन और समाजवादी पार्टी करेगी और जिस तरीके से संपन्द लोग बड़े-बड़े शेरों में पैकेजड आटा खा रहे हैं स्वादेश्ट और पॉस्टिक अगर हम लोगों की सरकार बनेगी तो पॉस्टिक आटा के साथ साथ आपका डाटा भी फ्री देने का काम होगा और डाटा इसलिए फ्री देना चाहते हैं के आज हर जानकारी आज हर ज़रूरत की चीज़ सरकार से लेकर के और चीज़ों को सब हम लोग अपने मुबाइल के माद्यम से इंटरनेट के माद्यम से देख सकते हैं और मदद ले सकते हैं इसलिए स्वास के लिए स्वास के लिए तो आटा और रासन बेतर गुड़गता के साथ और अपने लोगों को जोड़ने के लिए उनकी मदद के लिए डाटा फरी देने का काम करेंगे हम लोग जानते हैं न केवल आम लोग असुरच्छित हैं बलकि हमारे खेद भी सुरच्छित नहीं बचे खेद किये किसान खुद सुरच्छा कर रहा है और हम पत्कार साथजियों से कहेंगे अभी जो बजट आया था उसमें मुख्यमंत्री जी ने एक योजना चलाने के लिए बजट रखा था पचास करोड मुख्यमंत्री जी ने खेदों की रख्षा के लिए मुख्यमंत्री खेद रख्षा योजना चलू की थी अरे मुख्यमंत्री खेद रख्षा मुख्यमंत्री से रख्षा नहीं करना खेद हम और आप जानते हैं खेद को किस से बचाना है किस से रख्षा करनी है तो कमजगाम वहाँ पर उसका नाम तो लिख देते है इसलिए साफदान रहिए मद्दान के दिन तक और ये जो चर्ण का चुना होने जा रहा है ये सबसे महत्पूर्ण चर्ण है और एटावारों बहुत दिनों से नहीं जीते हम लोग इस बार तो पीडिये परिवार जिता रहा है ये पीडिये परिवार ये जो कभी कभी हम लोगों से कहते हैं कि हम यादव वाले लोग हो गए हैं हम लोगों के आरोब लगाते हैं ये लोग ये हमें और आपको बदनाम करने के लिए आरोप लगाते हैं के नहीं लगाते हैं हमें और आपको बदनाम करने के लिए इन्होंने का कि सब SDM भरती कर दिये थे एक दिन सदन में मुख्वंदी जी को पता ही नहीं क्या कह रहे है बोले जब समाजवादी सरकार बनी थी तब SDM 46 में 56 बढ़ती हो गए थे हम आज तक पूछ रहें उनसे वो 46 में 56 वाली सूची कहा है हम लोगों ने भी अब PDA परिवार बना लिया PDA परिवार इसलिए घवराए हुए है बताओ PDA परिवार से घवराए हैं BJP के लोग के नहीं और PDA परिवार जब से जुड़ गया बढ़ा हो गया परिवार तब से ये इंडिया गडवन्दन का नाम इंडी बोलते हैं बताओ इन्हें अंग्रेजी भी समझ में नहीं आ रही है ये नाम भी नहीं ले पा रहे हैं ये PDA ही एंडियो को हराएगा ये ही अपने पिश्रे दलित आधिवासी अल्फसंगाग और आधियाबादी भारती जंता पार्टी को इस बार हरा करके उन्हें लोग सभा से हटाने का काम खरेंगे वैसे तो बहुत दावा करते हैं कानून का बहुत दावा करते थे एंका अबी हम मंच पे आए तो हमें बताया कि पकड़ हो गई है पकड़ हो गई है समस्पुर मारा में पकड़ हो गई ही बताओ ये सरकार दावा करती कानून, लॉइन आर्डर और एक मुएने ये कोई एक घटना नहीं है उत्ता प्रदेश के पूरे आकड़े निकल वाले है सबसे ज़्याद है लूट, डेकैती इस तरह के काम हो रहे हैं, पकड़ के काम केवल ये ही नहीं पहली वार देखने को मिला यूपी में के अभी तक तो हम और आप जानते थे और देखते थे के पुलिस चोर को पकड़ रही है लेकिन पहली वार देखने को मिला है पुलिस चोर पुलिस को पकड़ रही है और अपरादी खुले ज़ूम रहे है जितने भृष्टाचारी है जितने माफिया जितने अपरादी है सब भारती जन्ता पार्टी ने अपने गोदाम में रखे हुए है अपने दल में जोड़ लिया सब को इनों ने ये जो हम लोगों को और आपको केवल बदराम करना चाहते हैं ये बदराम करने के लिए हमारे आपके उपर अन्याय कर रहे हैं क्या अर्विंद केजीवाल पर कोई ऐसा अरोप था जेल जाने का बदाव मुख्यमंत्री को जेल भेज़ दिया अभी हम लोग जारकन गए थे लाकों लाक की रैली थी इतनी बड़ी रैली के हम लोग देख नहीं सकते थे पूरे जारकन के लोग खटे थे हुआ जारकन के मुख्यंत्य जेल भेज़ दिया बिना किसी उसके इसलिए हम कहना चाहते हैं आप से इत्यास उठा करके देख लेना जिस तानाशा के वारे में हम लोग कभी कभी चर्चा करते हैं हिटलर वो भी तानाशा बोट से आया था बोट से पहुँच करके कबजा कर लिया हटा नहीं ये लोग भी बोट से पहुँच करके कबजा करना चाहते हैं इसलिए हमारी आपकी जिम्मेदारी बनती है कि अगर लोग तंद में हमें अधिकार मिला है बोर्ट डालने का तो इन्हें बोर्ट डाल करके इनको सत्ता से हटाने का काम करें बोलो हटाओगे इन्हें सब लोग तो एटा को हम लोग गिलनें इस बार इस से अच्छा समीकन क्या होगा बताओ सब बोर्ट दे रहें आपको और तभी उनकी भाषा बदल गई दिल्ली वालों की बताओ दिल्ली वालों की भाषा बदल गई कर नहीं बदल गई कुछ चीजों का नाम ले रहे हैं उनके जीवन में कभी आई ही नहीं वो चीज और अपने लखनों वालों की भाषा बदल गई बताओ भाषा बदल गई के बदल नहीं ना महंगाई पे बात कर रहे हैं ना ब्रोजगारी पे बात कर रहे हैं ना किसान की तकलीप पर इसानी की बात कर रहे हैं और ना पेपर लीक पर बात कर रहे हैं इसलिए नौजवानों याद रखना तुम्हारी नौकरी तो छीनी छीनी है लेकिन सोचना घर जा करके तुम्हारा एक तिहाई जीवन इस भारती जन्ता पार्टी ने बरबात कर दिया एक तिहाई जीवन जो लोटे का नहीं उसे एक तिहाई जीवन को इन्होंने बरबात कर दिया इसलिए सब लोग मिल करके देवे साग जी को साइकल चुनाचिन पर जिताने का खाम करना है इतनी गर्मी इतनी दुफैरी में कुछ लोग तो हैं टेंट के अंदर थोड़ी बहुत चाया मिल लई है लेकिन बिना उसके ही दुपैरी में खड़े लोगों का मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ चाहें वो सामने उपर दिखाई दे रहे हो चाहें हमारे सामने हो दूर तक देखना हो बाई तरह वो पीछे भी लोग खड़े है और पहले हम लोग साटिपिर्ट वायरा देने लगे थे जाती जड़ना तो कराएंगे ही कराएंगे जिससे हर आबादी को अपने हिसाब से हक और सम्मान मिल जाए जो जितना अवादी में उसे हक और सम्मान मिल जाए बगेल समाच को हम लोग साटिपिर्ट देने लगे थे धनगा साटिपिर्ट जो इस सरकार ने रोख दिया जान बूच करके हम लोग जारी कराने का काम करेंगे उन्हें भी सम्मान दिलाने का काम करेंगे जहां तक हम लोगों का नारा था पुरानी पेंशन बहाल होगी पहले भी बहाल करना चाहते थे अंगनी वीर्ट खतम होगी और पुरानी पेंशन बहाल होगी हमें सिच्छा मित्रों को हम लोगों ने सम्मान दिया था पकी नौकरी देने का इंजाम कर रहे थे सिच्छा मित्रों का इन्हों ने जीवन बरबाद कर दिया उन्हें भी सम्मान और सरकारी नौकरी की तरह उन्हें नौकरी देने का काम भी समाजवाजी सरकार में होगा किसानों का करज माफ होगा पूरा का पूरा जब ये उद्योग पतियों का करजबाफ कर सकते हैं तो किसानों का करजबाफ क्यों नहीं होगा एटा कासगंच के लिए लिंक करने के लिए टेन सुब धा ये तो आने वाले समय में इंडिया गड़बने की सरकार बनने जा रही है आपकी लिंक ट्रेन की विवस्था भी करनाने का काम हम लोग करेंगे और अगर हमें एटा को सीधे आगरा लखनौ एस्प्रेजे से जोड़ना पड़ेगा तो वो भी जोड़वा करके सीधा सीधा लखनौ और पीशे दिल्ली पहुँचाने का काम करेंगे जहां हम एटा आप लोगों से सयोग मदद मांगने आए हैं वहीं बगल में भी ख्याल रखना महिनपुरी का महिनपुरी तो याद है और इधर सब हम लोग ही लड़ना है चुनाओ महिनपुरी तो नहीं भूल जाओगे आप लोग और फरकाबाद में भी लड़ना हैं डॉक्टर नवल किशोर साग के है इसलिए उनकी भी बदद करना सब लोग मदद कर देना और जिता देना यही आप से अपील यही निवेदन में करना है बहुत बहुत धन्यवाद आप सब का और लोदी राम सेवक पहलवान जी को हम लोग संग्टर में रखेंगे लेकिन याद रखना यह समिधान बचाने का चुनाव है बचाओ के हमारे फौजी भाईयों यह नौजमान जिनकी नौकरी छूटी परिच्चा छूट गई परिच्चा पेपर लीग हो गए यही अपील में करने हैं हूँ इस सफल कारकम के लिए आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आबहार पिकेट करता हूँ